प्रप्रच्चो बॉल मॉनिंग अभी तग अपने अकाउंट के कुछ पाच पॉबलम सॉल्ट किये थे यह ने कुछ छे साथ लेक्चर्स अपने अकाउंट के किये आज अपन एकनोमिक्स स्टाइट करें क्योंकि वी आपने विए बेस्ट सब्जेक्ट है शुरुबाट में क क्योंकि एकनोमिक्स सब्जेक्ट जो है वो पूरे वर्ल्ड की एकनोमिक्स से भी जुड़ा हुआ है और एक परस्नल एक्व्यक्ति की एकनोमिक्स से भी जुड़ा हुआ है इसलिए उसको माइक्रो और माइक्रो मोलते हैं अपने सिलाबस की शुरुबाट भी इसी से है कि इंडिविजनल लेवल पे जो इकनॉमिक्स रहता है और एक वर्ड लेवल पे या मैक्रो लेवल जिसको बुलते MSTRO वो लेवल पे इकनॉमिक्स क्या रहता हुआ है सबसे में तो इकनॉमिक्स की शुरुवात अपन कर रहे हैं एलेवन में बेसिक हो गया असापना और अभी जो है वो अपने को फ़र उसके आगे का पॉजिशन है एकनॉमिक्स की शुरुवात जो है वो हाउस्वोड साइंस इससे हुई है ओक्यूमिन याने हाउस्वोड साइंस एक हाउस वाइफ अपने खर को चलाते वक्त अपने लिमिटेर इंकम मैंसे एना फैमिली के लिमिटेर इंकम मैंसे अनलिमिटेर वांस को कैसे कम्लेट करती है उसको उक्यूमिन कहते है ठीक बचावाई और उससे एकनॉमिक्स सी शब्ड बना है तो सब का इंकम क्या था लिमिटेर रहता है सभी का इंकम चाहे वो प्रैशेजिंट रुपेर हो हम है तुम है कोई भी हो टाटा हो गरला हो उसकी हिसाब से वह लिमिटेर इंकम रहता है लेकिन Wants उसकी बहुत जाड़ा रहती है मेरी इंकम अगर 10,000 रुपे है तो मेरी Wants 15,000 की तैयर होती है मुझे अगर 50,000 इंकम मिला तो मेरी Wants 1,000,000 तक चली जाती है यह जो है यह Wants और Needs इनके बीच में यह Resources के बीच में जो Confrontation होता है इसी को Egonomics में डिक्रस करते है फिल के देखो साधे शब्दों में Our Wants are Unlimited हमें Mobile भी होना है हमें गाड़ी भी होना है हमें अच्छा घर मघ्रो भी होना है हमें बहुत सारी चीज़े होना है हमारे लेबल पे भी बढ़े लेबल पे भी करेंस लेबल भी साथ को बहुत सारी चीज़े होना है पर हमारी इंकम उत्ती सपोर्ट नहीं करती यह इंकम बढ़ जाए तो हमारी Wants और बढ़ जाती है है ना एक डूसो तीन सुरू पर रोज कमाने वाला बैखती है उसकी लिमिटेर Wants होती है और उसकी Wants बढ़ती है तो उत्ते टाइम पर रिसोर्स नहीं बढ़ते है है ना मैशे पास सब जो एक गारी है तो ठीक है पर मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इससे अच्छे गारी होना है है ना परेज़ पास एक अधर घर है, वो मुसे दखता है, इस से अच्छा और घर बना सकते हैं, तो यह जो वांड्स है, यह वांड्स हमिशा बढ़ती रहती है, पर पैसा उतना unlimited नहीं मिलता, यह ख़़ा पिदला दिया और पैसे मिल गए, पैसे मिल गए, यह हमारे पास ऐसे कोई जागो की यह भी नहीं, छड़ी भी नहीं है, कि जिससे हम क्या करें, कि पैसे जनरेट करें, तो हमारे पास time limited है, हमारे पास income limited है, हमारे पास पैसा limited है, इस limited पैसे में, हम unlimited वांड्स को कैसे गमरेट करें, यह economics है, खिर से देखो, हमारे पास क्या कमी है, तीन जियो की कमी ह पैसे की कमी है और एनर्जी की कमी है कैच जो की कमी है तीन जी जो की एनर्जी रिसोर्सेज और टाइम बनी यह हमारे पास लिमिटेड है लेकिन हमारी वॉन्स अनलिमिटेड होती है एक को कम्लेट करें तो दूसरी अराइज होती है दूसरे को कम्लेट करें तो तीसरी अराइ कि मेरे पास एक फीजर फोन था पहले हो किया थी तो इसको बहुत खुश्च था पहले पर एक दू मैने में तिंचर मैने में थोड़ी दूसरे मोड़ी देके तो ऐसा लगा ले इस फोन में तो कोई फ़र कुछ नहीं है फोन देने की इच्छा भी फिर स्मार्टपॉन में दोटिन टाइप फिर उसमें भी और उच्छा फोन लेने की इच्छा यह इच्छा सबकी बढ़ती जाती है एक हदाई व्यक्ति रहता जो अपने इच्छाओं पर कांट्रोल करता है और बढ़डी भी चाहिए एक्चुली ये बाद किसी को गज़त लगेगी, पर इकनोमिक्स में जित्ती तुम्हारी इच्छा बढ़ेगी, उतना तुम्हारा एक्टिविटी बढ़ेगी, तुम उतना एक्टिव हो जाओगे, ने तो अगर मैंने आज डिसारी कर लिए कि ने ने, मैं चपल भी ने पहनूँगा, सब्सक्राइब बहुत महापुरूश जैसा रहूँगा, तो क्या कुरूँगा मैं, मैं एक्टिविटी बन कर दूँगा, मैं ज्यादा एक्टिव होना बन कर दूँगा, तो एक हिसाब से एकनोमिक्स मैंने जहां तक पढ़ा है, तो उसके मुझे लगता है कि हमारे एक्ट पढ़ाना चाहिए, तो जलके बुरी आदत लगई, किसी बुरी कर लगई, ट्रिंग लगई, कुछ यह, गैम्लिंग की आदत लगई, तो तो यह पॉजिटीव बन की बात कर दो, पॉजिटीव बन की बनी जही है मारे पास अच्छा कंपेटर होना चाहिए, मैंने पास हो जाएगा, हम एक्टिव हो जाएंगे, यह इकनॉमिक्स की सीच है, यहां तक मैंने 20-20 साल में स्टड़ी किया इकनॉमिक्स की, तो इकनॉमिक्स हमको एक्टिव रहना सिखाता है, फिर से दे को एक लास्ट राइम बता रहे ता हूँ, और से लाइबस में चलिए आते हैं कि out of the limited money, energy, हम unlimited wants को कैसे कवर करें, इसको बोलते हैं, इकनॉमिक्स, जाना, फिर कोई कैसे करता है, जैसे कोई पहले wants इसको इसको कम्रीट रता है, क्या करता है, तो यह सब अपने अपने नेवल पर इकनॉमिक्स करते हैं, ओके, चलो, अपने भी डाइरेक्ट जाएंगे, स एक नेपनामिक्स स्मैलिंग में अधन इसद आए है, तो फरक के में स्मेलिंग में आ और एक हैं, लेकिं फरक इतना चा नही में हो वो जबी न इसमान का आप हो, अपने मारह का मुक्त चैए हिरेक्ट, स्माल, कर मैक्र को मतलब ता है जास्ट, लाज, M-I-C-R-O, M-S-E-R-O, I और A का फरेक है, तो एक छोटा से छोटा पार्ट और एक बड़े से बड़ा पार्ट, यह होगा है न दो एक्स्ट्रीम पोल हो गए वो, एन दो एक प्रकार के अलग अलग, जैमिर आसमान जिसको मैंने बोला न वो ऐसे टाइब वो, यह है क् Macro Economics, this is the first chapter, देखो दोनों की इंट्रोड़क्शन, एक basic एकदम, एकदम चाइल्ड लेंग्वेज में, एकदम स्पून खिरिंग में अपन क्रावाईगे, और देखो इस बुक्स में भी बहुत अच्छे से एक्स्पेंड किया है, Macro Economics and Macro Economics are the two main branches of modern economics, जो आज का economics है, उसमें Micro और Macro, दोनों के क्या है, एक branch है, branch मतलब क्या है, उसकी शाखाए है, उसके तो एक अंध है, Micro Greek word, M-I-K-R-O-S से बना है, Micro से, उसका मतलब होता है small, या millionth part, millionth part मतलब चोटे से चोटा part, एकाने टोमेटों को काटेंगे, पोटेटों को काटेंगे, ओनियां को काटेंगे तो उसका चोटे से चोटा जो टुकड़ा बनता है, सबसे चोटा टुकड़ा बनता है, उसको बनता है, Micro, M-I-K-R-O, लेकिन M-A-C-R-O, जो उसका दूसरा अंध है, उसका दूसरी side है, वो जो है, वो Greek word M-A-K-R-O-S से बना है, I की जगर पे A बन गया है, है ना, यह दिख रहे हैं, और यहां पे A दिख रहा है, लेकिन उसका मतलब क्या होता है, Large, Big, बड़ा, Multiple, यह दोनों भी जो टर्म्स है, टर्म्स मतलब शम्द, वर्ड्स, M-I-K-R-O, M-A-C-R-O, यह दोनों भी Ragnar Frisch, नाम के वेक्ति ने 1933 में इन्मेंट किया उसको, यह पहली बार प्रेजन्स किया, यह दो अपने जोल देके पढ़ना है, फिली दो ब्लाइंग, स्माइज दो पेर आता है, उसमें आता है, फिर देखो, Ragnar Frisch, में पॉइंट किया उसमें का Ragnar Frisch, 1933, इनोंने इस वर्ड्स को प्रेपोस किया, प्रत्ताव किया, हमारे साम्दे रखा, और इसको बन गया, माइक्रो और मैक्रो एक्रोमिक्स, समझे बच्चो, वे इसक्रिज में अपने क्या दिखना है, 1933 में, जो नौर्वियन व्यक्ति था, उसलो यूनिवर्सिटी में, उसमें दू शब्दों को हमारे साम्दे रखा, माइक्रो और मैक्रो, इक्रोमिक्स के दू प्रियूस रखे, इकूरमिक्स को स्टडी करने के माइक्रो को में जो, इसक्राइब बच्च्च आती है, डिपीट में मैक्रो है, इने में में अनुए यह आपके रिमार्ड में बैमध क्या है, तो ब्रांचे ईक्टोमिक्स, back, tomorrow, ग क्या है सुभ में मैक्रोमिक्स, अब मैक सपलाई किया है मेरे पास यह सब स्टड़ी किया जाएगा इसकी स्टड़ी करना इसकी पढ़ाही करना जे में स्टड़ी करना हो गया कि ले देखे चैना में इसकी अ क्पट आए बितना इंडीयाच लेने ही चाइना में पोजीशन हैर यह सब देखना इनकाना शूटे-ची भी उस एरिया की डिमांड देखना, कि यह अत्माल में कितनी डिमांड है, यह शहर में कितनी है, ग्रामे विभग में कितनी है, एक अधी छोटे तालू का लेवल पे कितनी है, ग्राम बंजेत लेवल पे कितनी है, यह छोटे सी छोटे पार्ट को स्टड़ी करना इस दा माइक यह जो आत्मा काता चोटा पगट है एक्षायजेट सम्झेव नेर है तो एक नेर तालूगा में कितनी रिमांड है वो माइक्रो लेबल पर आजाएगी और वर्ल्ड लेवल की डिमांड देखना पर प्रिश्चाडी का पार्ट है यह कोई दोनों के इंदूसरे में दुश्मन नहीं है आपस में दोनों का मुकाबला नहीं है यह वीच वन इस दो बैस यह भी अपने को देखना नहीं है प्रिजाव अंगल ऑफ स्टड़ी का एंगल है इसे चावल बगता है खिचड़ी बगती है तो पुरी खिचड़ी दभाक्ष्या चावल दबाके नहीं देखेंग माइक्रो से मैक्रों के तरग जागी ऐसा भी हो सकता है कि एक दाना दबाके पूरी खिचड़ी पखेंगे नहीं पुरा चावल पखाके नहीं इसको टेस्ट कर सकते हैं ओके तो यह समझ गया नो तो देरा तू टैप्स ऑप तो ब्राइंचिस अब इस दो एंड़ी आरो और पहले के सकी आए कि माइक्रो के बारे में फश्चाभी आए तो अब ध्यान से थेखो इसका में इसका में इसका में देखो एक लाइन देखो एक लाइन देखो एक एक वर्ट को पढ़ो माइक्रो में फार्ट पार्ट ओओ खिंग बने करते हैं इंडिया पाकिस्तान के पंगल अमेरीका है पर उसके च neste पार्ट में अगर आएंगे हम तो स्टेट लेवल पर ने तमाराश पही होती जिया है। उससे भी छोटे लेवल पर जैंगे तो डिस्ट्रिक मतलब त्राप करें के यह अध्माल नाखपूर अमरावदी अतने लिए। उससे भी छोटा पार्ट देखेंगे तो तासिल लेवल जेसे तरवादी सब्सक्राइब अंधितर वारी गर्ण फृसरी उससे भी छोटा लेवल लेखेंगे तो घ्रैम बंचेत लेवल हो एक अरित तासिल में जेसे यह तासिल भी है नहरत तासिल है, एक अधिकरश तासिल है, तो उसमें एक फ़किन परम जैसे तो जनरली वह ग्रै क्षोटे लेवल को देखना माइक्रो स्टडी और एकदम वर्ल्लेवल पर देखना के बात करेंगे तो श्र्देक्रatin म सब्सक्राइब टेख荜ी नड़ीट मोड्र पर करते हैं वह इसे तो एम और चोटे गाव लेवल पर देखेंगे जहां कम जड़ा सान के हजार ज़ार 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 जो भी कुछ लेवेल होगा उसका, तो वहां पे भी जरूत होगी, वहां पे एकादे बार कुछ डाउफुल पेशेंस निकलते हैं, तो इमर्जेंसी में वहां पे भी कुछ लगेग एकादे बार एमर्जेंसी में और सरे एकुपमेंट की हो, तो वो नहीं करना MICRO दूसरी लाइन देखो, MICRO इकनोमिक्स, मुझे माइक्रो एकनोमिक्स, तुसरी एक्षिन में, हमारी एक्षिन मुद्ध करेती हैं, पॉलिटिकल एक्षिन, तो यह नहीं देखना है कि उसी छोटा सा गाव है, किस पार्टी को फिएर कर रहा है, एकादे बीजेपी को कर रहा है, और किसी पार्टी को कर रहा है, कोई भी पार्टी को कर रहा है, यह नहीं देखना है, इस इस पॉलिटिकल, हम इसमें पॉलिटिकल नहीं देखते हैं, हम इसमें एकनोमिक देख तो यही हमारे स्टड़ी का पार्ट नहीं है नहीं है जैसे individual consumer और ये एक ग्रहाद, पूरा market नहीं, एक ग्रहाद, मैं मेरी रिमाइन देखूंगा, जैसे आज मैंने पेटल भरा, तो मैं मेरी रिमाइन देखूंगा, कि मेरी रिमाइन किरती है, अभी आनलों ये lockdown जो है, जैसे मेरा पेटल की रिमाइन बहुत ही कम होगे, मैं कम से लेकिन पूरी रिमाइन की रिमाइन या पूरे पेटल पंपे कितने customer आ रहा है, ये lockdown के वज़े से कितने कम होगे रिमाइन, किती बढ़ ज़गी, या कौन से सेक्टर में बढ़ ज़गी, जैसे government सेक्टर में बढ़ ज़गी होगी, police का petrolling रहता, government की department में SD हो रहते, collector रहते SP रहता, ये सब को ज़गोना पड़ता है, लेकिन उसी तरीके से देखेंगे, तो मेरे जैसे आम लोगों की, common people की, है न, डिमाइन एकदम खड़ जाएगी, क्या है जाया एक खड़े बार कही, तो बस vegetable foods लाना है, कुछ hospital का गाम है, तो उसके लिए अपन महल निकलते है, normally, निकलना चाहिए, तो आप देखो, मैं क्या समझाना चाहता हूँ, कि individual consumer, मतलब मेरे अखेली की रेखेंगे, पुरे market की नहीं रेखेंगे, है न, individual producer, producer मतलब माल तायर करने वाला, है न, एक आदे माल तायर करने वाला है, पंधरा प्रोडूसर है, तो पंधरा प्रोडूसर की स्टड़ी नहीं होगी, एक प्रोडूसर की स्टड़ी होगी, है न, जिसे गुद्रेज वाला क्या कर रहा है, उसका कैसे चल रहा है, वो स्टड़ी करना है, इसन, M.I.T.R. उसके अद में फर्म, फर्म मतलब बिजनेस करने वाली सांसना, जिसे अपने G.C.A. है, इन जि पूरी इंडस्ट्री, हैने पूरी इंडस्ट्री मतलब पूरे क्लासिस वाले क्या कर रहे है, इसमें स्टड़ी नहीं करेंगे, उसका पार्ट है M.I.C.A.R. बुसरा है, पूरे क्लासिस वाले M.I.C.A.R. में पूरे प्रोडूसर, यह पंदरा साबून वाले है, यह उत्म कडिस्टिक निया है, एंडस्ट्री बिया है, एक्शार की, वो M.I.C.A.R. होने जाएगे, अब शायर हो गया तुमारा, जब प्राइज थृटिकुजर अर्फाक्टर, है न, प्राईज भी पॉर्टिकुलर क्मोरीटी की, प्राइजीलिए मतलब एक क्मोरीटी और फाक् इसका माइक्रोइकनोमिक्स है अब कुछ डेफिनेशन से डेफिनेशन मतलब परिभाशा जो अच्छे-च्छे एक्सपर्ट लोग रहते हैं वो इस परिभाशा को प्रिजेंट करते हैं मार्शल है रोबिनस है ओ से मेल कंग है इसे बहुत लोग है जो यह क्या करते हैं डेफिनेशन से परिभाशन को परिफिनेशन से एक हैं इक हैं नौरिस द्रीशम है है ना partir nog microeconomics is in fact a microscopic study of economy microeconomics क्या है microscopics study microscopics तкой मतलब microscope से अगर हमने देखा तो अपन चोटे से छोटे parts को बहुत बढ़ा करके नेख सकते है तो उस लेबल की study है learning microeconomics consist of looking at the economics to microscope अर्थ व्रस्थत्यको अकरूप सिरीकना as it war to see how the millions of cells in the body of the economy the individual or household as a consumer individual or firm as a producer play their part in the working of the whole इकनोमिक और जाएजिए तो फॉलविंग चार्श फिर देखो मॉरी जॉप की डेविनेशन तो बहुत सिंपल है माइको मतलब क्या है माइक्रोसकोपिक स्टड़ी लर्नर क्या बुलता है बिलियन ऑफ सेल्स इन दे बोड़ी ऑफ इकनोमिक एक ईकनोमि मतलब एक व्यक्ति समझो और उसके जो मिलियन्स चोटी-चोटी सेल्स है है माद चोटी-चोटी पार्ट है उसके उस पार्ट्स को स्टड़ी करना है है पुरा यह माइक्रोसकोपिक है स्कोल से माइक्रो एकनोमिक देख ओप डीडियल में स्कोप ऑफ माइक्रोग्रोमिक्स इसका स्कोप क्या है है न स्कोप मतलब क्या है वो कहां तक ठैला हुआ है सिधा-सिधा उसका उपयोग क्या है, उसका फूचर किसा है, क्या उसमें सड़ी बैता है, इसे कोई बुलता है न, ये Commerce का स्कोड क्या है, ये Science में स्कोड क्या है, से करने से क्या स्कोप है तो ऐसे ही है स्कोप तो उसका स्कोप क्या है तो यह कौन से एरिया तक वो फैल सकता है किस लेवल पे जा सकता है so there are three part of the scope of the microeconomics one is the theory of factor pricing doosra product pricing sorry doosra theory of factor pricing so pile of product pricing doosra factor pricing doosra theory of economic welfare economic welfare फोटी बहुती इंट्रस्टेंग है फिर से देखो product pricing product pricing मतलब एक वस्टू की जैसे हम वस्टू देखते हैं चीज़ देखते हैं पिन से लेके पियानों तक है ना चोटी सी पिन से लेके बड़े मोटर तक हेलिकॉप्टर तक जितने भी चीज़े हैं उसकी वहाँ पे स्टड़ी होती है और इंडिजल लेवल पर है उसके बाद में पेक्टर बाइजिग मतलब क्या है और चार पॉर पेक्टर्स अप प्रड़क्शन हमने है यह देखता तर फैक्टर्स अफ प्रड़क्शं चार कोंसे हैं पूसरा डैड जमीन डूसरा लं डी बीओ इखा यूजू आर लेबर लेबर तीस्टराव कैपिकल, C-A-P-I-T-A-N और चौफ़ा वेक्टर से एंट्रपेरर, E-N-T-R-E-T-R-E-N-E-U-R एंट्रपेरर, तो इस तरीके से तरीके से तरीके से देर आर फूर वेक्टर्स ऑप्रोडक्शन उनको जो रेमुदरेशन मिलेगा मोबदला मिलेगा भाड़ा से भाड़ा जिसको मिलेगा लाइड़ वेजिस है, वेजिस इसको मिलेगी चो लेबर्स है जो डर दी जाएगी यह मालिक के द्वाला वेजिस दी जाएगी लेबर को इंट्रेस्ट चो पैसा उधार लाया था वे पाइब आ ना सबहें जा और प्रोफिट किया है भच्या? ये डिनो हूने की बाप बचंब देंगा। ट्वेशत देना है रेंट कमे प्रोफिट ख़जु है। मारे दोस्तों में तो उनको 22 जगा पढ़ सकता है क्या कंडिशन्स पे लाए उसको डिपेंट करता है और जनरली केसा है कि तीनों को पेमेंट करने के बाद जो बच्चे के वो प्रॉफिट रहेगा ठीक है अच्छा यह सब कुछ होने के बाद फिर यह वेल्फेर एकनोमिक्स यह नहीं कंसिप्टिक लेग एकनोमिक्स का माइक्रोइकनोमिक्स का स्कोप जो है वो और बढ़ाया है उन्होंने और कहां तक लेकिए हो एकनोमिक वेल्फेर तक के कंपड़े बले हैं एकनोमिक वेल्फेर में तीन जी जाती है एकनोमिक वेल्फेर में तीन जी जाती है खास करके स्कारोचिट अधिक प्रॉडक्शन्स में ने ठेल ऑ एकनोमाट्स और एकनुंस किसेंधार है वेल्फेर थूर इंन्हों है ना फिर करें को स्थोक क्या है सब्सक्राइब चीजों की प्राइज बीचाइब लिभी है उसके बद में नुए इजए प्राइब ने वो एक्टरं प्राइजिन मतलब क्या है फैक्टर और प्रेडक्शिंजी की प्राइज यह चार्ट थोड़ा आराम से देखो तो पॉस करके लिख बिलो लिखना पॉसिबल है तो मैं तो कुछ ना कोई उसके तरब देखते रहो अच्छे से पॉस करके मैं जान मुझ के स्लोले रहो चार्ट पे यूगि इस पे पूरे कोश्चन डिपेंड है इस पे तीन जार कोश् सिटी में एक जो नौलेंट शाय था उसने इस दो शब्दों को कोई किया मतलब बनाया कोंसी तो माइक्रो और मैक्रो को यह मैक्रो क्या है एकदों इसके दो स्कड़ी करने के एंगल है अभी कैसा अपना एक 50 लोगों की बैच है तो 50 लोगों की बैच में मैं एक दू बच् को क्वेश्चन नहीं पूछा मैंने एक दो को क्वेश्चन पूछा कि बताओ माइक्रो इतना में इसका मतलब क्या है मैक्रो क्या है फटा फटा एंसर दी उन्होंने तो मैं समझ जांगा बैच बहुत अच्छे ही एक एप्रोच है मेरा और कभी-गभी मैं को यह गलत लगत कि नहीं दो जड़ों ने एंसर दिया तो क्या 48 लोगों ने भी 50 लोगों की स्कड़ी बराबर है तो मैं यह देखूंगा कि 50 लोगों को भी टेस्ट लूँगा या क्वेश्चन कुछूंगा बता माइक्रों क्या है बता फिर एनालीसिस करूंगा कि नहीं 50 में से आधे मैंच को जज कर लिया एक दूरों फॉर मस्ति करते हैं तो मैंना सुछ लिए यह मैंच पूरी बोगस है तो यह माइक्रों मैंसरों और पूरे 50 लोगों को भी समझ लिया मैंने कि नहीं ने इसमेचे 10 एक लोग है अखोरे बोगस और 20-30 लोग सिंसे रहे 10-20 लोग सिंसे रह मैंने तो इट बिकम्स में मैंसरों मिलियन पार्ट स्मॉल पार्ट सिदर सिदर इक अपनी भाष्या में बोलना है तो पूरा जंगल मतलब क्या है मैक्रों और उसमें से एक ज़ाड एक पेड मतलब मतलब माइक्रों किसी को भी समझ जाएगा इस उम दस्विए भी पास नही मतलब क्या है मैक्रों प्रोड़क्ट का प्राइजिंग मतलब क्या कि मत डिसाइड करना फैक्टर का प्राइजिंग उसकी किमत लगाना और इकनॉमिक वेल्ट है यह ना यह सब अपन समझ लेंगे अभी डीटेल में समझ लेंगे पर अगले स्क्रीन में देखो factor pricing जो अपन ने ए नंबर बोला था factor pricing उसमें demand और supply दू चीजों को study किया जता है देखो line to line the price of individual commodity is determined by market forces of demand and supply देखो कितना must लिया है होग बड़ा एक secret अपने को पता चलता है ये market में price कैसे डिसेड होती है शान्ता भाई आती है किसंद्रावाते सब्जी बेशने के लिए फूर्ज बेशने के लिए रट्रे जोप में तो ये कि मूर देखके price decide करती है आज मूर मच्छा मूर है तो ग्रहागों को 20 रुपे किलो देदो समाट हो जड़े आज मूर जगरे करके आए आज नर्भस है तो 40 रुपे किलो देचो ये रहता कि उनका मूर देखके उनका चेंज होता है कि है price नहीं तो market में price कैसे decide होती है कितना interesting है देखो market की price अपने पढ़ाना भी determine by किस से determine होती है दो force force मतलब ताकत पहली दाकत कौनसी है demand दुसरी दाकत कौनसी है supply किसी भी market में America में जब USA में जब Britain में जब कहीं पे भी जब बड़गाव लोहारा में जब पाटा पागरा जब किनी जब कहीं पे भी जब छोटे लेवल पे जब बड़े लेवल पे जब दुछी फोर्स में लेगे आता और वो फोर्स ताकत शक्ती क्या है yes demand और supply अब आप सीधा देखो न एक आदी चीच की demand बढ़ेगे बहुत demand बढ़ेगे तो क्या हो जाएगा उसकी price अब चली जएगी बढ़ जाएगी जैसे किसी बे current सबके दिमाज में दिन मर कोरोना कोरोना चलते रहता है तो अपन थोड़ा सा उसका भी पढ़ाई में यूज कर लेगे कोरोना के current mass की demand बढ़ेगे तो एक अदर दस रूपे में मिलने वाला mass भी 20 रूपे हो सकता है अब situation अलग-अलग रहती कभी government control कर लेती है कभी कोई social service वाले pocket में भी बाढ़ते है वो नहीं अपने एक normal situation देखेंगे कि बीच में जैसे कोई DC's आया था उसमें कोई tablet जैसे paracetimer बगर है तो उसको खाने से वो होगा नहीं अइसा कर लोगों ने सोच लिया तो उसकी दिमांड इत्ती बढ़ गए थी वो पुरे दुकान के वो बोडियाग खतम हो जाती है दिमांड बढ़ने से कि वो भी महेंगा देने शुव करते है double rate लगा दे टिबल rate लगा दे whatever एक नहीं जिसे अभी भी देखा लोगडोर में कुछ कुछ चीजों की रिमांड बहुत बढ़ दी और वो चीज मिली नहीं तो सानिटाइजर की डिमांड बढ़ने से कुछ कुछ लोगों ने जैते मैंने दो तिन लोगों को अब्ज़र के एक भी प्राइस बढ़ा दी है ना एकादी 100 रुपीस की बोड़लों की तो वो 200 में कर दी है है और फिर भी नहीं दे रहें पैचानवालों की दे रहें क्योंकि उस समय सैनिटाइजर जो एवेलेबल था मार्केट में उससी ज्यादा डिमांड ना गई तो वो क्या होगे उसकी प्राइस बढ़ गई तो उसकी प्राइस रखाए क्लेक्टर ने ओर दिया है कि इसकी प् अब यह ओनलाइन एजुकेशन की डिमांड भरेगी उससे क्या हो जाएगा ऑनलाइन जो एक्विप्वेंट रहता है एक अदर कुछ स्पी कर रहेगा एक अदर को और कुछ एक्विप्वेंट रहेगा शायद उसकी डिमांड बढ़ जाएगी उसकी प्राइस भी बढ़ा प्रोडक्शन तो एक दिम में होना नहीं है जिसे एक दन लोगों ने वेब्केम मंगना शुरू करते हैं को यह अत्माल में ज्यादा से ज्यादा सो लोग वेक्वेंट खरिपने वाले थे इस मैने में लेकिन यह ओनलाइन एजुकेशन की करें हजार लोगों ने डिमांड क कि जिन्दगी पर याद रहेंगा तुमके यह मार्केट और मार्केट याद करो एक आदे अपना घर के आज़ी वाजी तो कि सप्लाइ बहुत बढ़ गया सप्लाइ बहुत ही बढ़ गया तो उसकी प्राइज कम हो जाती है है ना छोटे-छोटे एक्जैंपल देखो बीच म तर्बूज रहते हैं अंगूर है उन्हें पहुत आगे तहां से लियर क्या उलमागी इसकी प्राइज क्या मुखें इसके प्राइज प्राइज तक तर्बू जा गया है तो पिलकुल औरा ने कीजिता अपना बिचाए बढ़ ने करद i सब्सक्राइब करते हैं जो दो तीन चीजों की प्राइज बताई तर्बूज 10 रुपे की किलोग्राम अंगुर 50 रुपे किलोग्राम पर सप्लाइ और बढ़ गया तो किमत कम हो जाएगी पर अब देखो थोड़ा सा सप्लाइ कम हो गया अंगुर कम आने लगे तो क्या वर जाएगा अंगुर्श की पर 80 रुपे किलो तक जाएगी 100 रुपे किलो तक भी जाएगी और डिपैंड गरता है मार्केट के सप्लाइ पर कि कितनी लोग बेच रहे हैं उसके बाद में बीच में मुझे गाजर हो ना था तो गाजर मार्केट मुन मिला नहीं एक ज अब दायब होने लगेंगे समझें अभी तो आज तो है आज मैंने देखा है और देरे जरी वो भी कम हो जाएंगे कुछ महनों में कुछ दिनों में तो उसकी प्राइस बढ़ती जाएंगे ऐसे कितने हर आइटम का एता हर आइटम का तिप जिसका कंट्रोल गॉर्मेंट कर अब तो आइटम के गाएगा यह रूल दिमांड और सप्लाइगा क्योंकि क्या है वो गॉर्मेंट कंट्रोल है आइटम टॉकिंग अबर ओपन एकनोमिक प्री जिसके किसी का कंट्रोल नहीं है है ना है क्या कोई एसा भाई दस्ते जोक में कि जो प्राइस रिचाड़ है पर उसी समय सप्लाइ बढ़ा दिया तो उसकी प्राइस क्या होती है कम होने लगती है एक लास्ट इग्जांबल देखे आगे बढ़ेंगे अपर कि पहले कि टाइन्स की डिमांड बहुत बढ़ बढ़ बढ़ने लगी एकदम बढ़ने लगी जो दसवी पास होता था था खम परसिंटेज भी रहे तो मैं साइंस लुपर यह हमारे जमाने में यारे मुझे तो क्या होने लगा साइंस की ट्यूशन की इतनी बढ़ गई इतनी बढ़ गई आज कि इतनी बता देर लाग रुपए एक लाग रुपए यह रेंज में उसके वह पीम्ट पीए थी रहता वो सब समाग है पर लाग से देर लाग के रेंज में है अच्छे क्लाट्स में है न कोई 10,000 में पढ़ा रहा हूंगा तो वो मुझे पता नहीं मैं देखो इकना में पढ़ाते वक्त यह रखना है कि अपन ज्यादा सी ज्यादा लोगों को सोचते हैं है ना 80% लोगों को तो हूँ नहीं देखना पर ने 90% लोगों को देखना है क्योंकि एकॉनोमिक्स क्या है यूमन लिएवियर साइंस मनुष्य के स्वभाव से एंपर्फिक्शन नहीं रहे रहा है ना नहीं तो मैं बोलो जैसे देर लाग फीज है तो तो मैं बोले लाग को फीज है सब 10,000 ले सब्सक्राइब और उसी समय चार से पात साल में अब्जर्व किया मैंने कि साइंस के ट्यूशन क्लास का सप्लाइब बढ़ गया सप्लाइ भी बढ़ गया सप्लाइ मतलब जहां वहां गली में साइंस की क्लासिस होगी फिर अटोमेटिकल उसका प्रिणाम क्या हो गया कि फीस कम करना पड़ा होगी जो देड़ लाग रुपे ले रहे थे वो वन लॉट वन लाग ट्वेटीपाउजन ले में होगे उसमें भ एक्स यजेर फीड है और इस साल मानलों ऐसाद चार लोगों ने और शोर किया चार टूशन क्लासिस शुरू हो गया तो क्या हो जाएंगे धेरे-धेरे उसकी प्राइस कम हो जाएंगे और दो लोगों ने बन भी कर दिया कोरोना के वाज़े से क्या हमको टूशन ले नहीं ह क्या है शुरूशन की था क्या जाएंगे। तो क्या हो जाएंगा भाकी लोगों फीडिशन क्लास के फिस बढ़ जाएंगे क्योंकि हम जो पाच क्लासे से तो पाच में से दो बन होगे तो तीन पर पुरा लोग आ जाएगा क्या होगा दिमांड और सप्लाई पूरा आप इसके पीछे दिखो लो दिखे हैं दिमांड और सप्लाई है एकनामिक्स अच्छे से सीखना है तुमको तो सिर्फ दू शब्दों को समझना पड़ता है दिमांड और सप्लाई है ना एकनामिक्स की किताब परीदी मैंने उसमें लिखा था कि आपके पास अगर पैरेट होगा तोटा होगा निख्थू पोपट तो उस पोपट को पोटे को दो ही वर्ड सिखा हो सब के एंसरस में दिमांड और सप्लाई है दो ही वर्ड सिखा और वों बड़ा एकनामिस्ट बन जाएगा अब ये इसका मतलब क्या हुआ उसको ये बोलना था कि आप अगर दिमांड सप्लाई को अच्छे से समझ सकेंगे तो कोई भी होगा तो ता भी होगा एक अगरा बूलने वाला वो भी इकनामिक समझा सकता है तमझ सकता है समझ लेता है ये एकनामिक्स के दोज चादू वर्ड है magical वर्ड है दिमांड और सप्लाई अब आगे बढ़ेंगे माइक्रो एकनामिक्स इस concerned with demand analysis that is individual consumer behavior supply analysis पर इस बढ़ेंगे बाता है demand or supply और individual producer behavior प्रोड़क्ट प्राइजिंग मतलब क्या है एक खादे वस्तू की प्राइज को समझना M.I.C.R. का काम है micro के कर्टो के क्या है duty क्या है responsibility क्या है तो पहली responsibility समझ की तुम को ए नंबर product pricing में क्या देखते है अपन demand और supply उससे अपन price decide करते है इधर से supply वाले आते है इधर से demand वाले आते है उनके बीच में लुद्ध होता है लड़ाई होती है और लड़ाई होने के बाद एक price generate होती है और वो price उस समय की है जिन्दकी पर के लिए नहीं रहती है रोश भी बदल सकती है घंटे पर भी बदल सकती है आप सब जिलेने सबेरे जाओगे अभी lockdown अगरे इसलिए नॉर्मल नहीं है नॉर्मल मार्केट में आप जन्वरी का मार्केट आतो हो सबेरे जाएंगे तो अच्छी काशी price रहेंगे लेकिन शामको आट नो बजे जाएंगे तो उसकी price एकडम से कम हो जाती है उसके अलग अलग कारण है कुछ पर देखो ना price दिन बर में तीन बार बढ़ल सकती है समची की बात करेंगे सबेरे अलग दो पेर को अलग शामको अलग शामकों को जाने की घाई रहती है कुछ वेजेटेबल खराब होने वाली रहती है वो सस्ते में भी बेच के चले जाती है दशेरे की दिन एक दिन पहले जाओ वो flowers वगरे रहते हैंगे रहते हैंगे तो दोपेर को शायद शायद बोलो में वो market conditions पे depend करेगा उस दिन क्या situation है कि उस पे depend रहेगा पर शायद पहल कम हो जाएगे और एकदम शामको जाओ वो जो फूल बेचने आले रहते हैंगे इतने सस्ते में रहते हैंगे कि जैसे अपना रिष्टेदार है या भूति बेच्ट फ्रेंड है अपना है लेकी जाना है और लेकी जाना है दो किलो के बहाँ में चार किलो देंगा और ऐसा हो सकता है क्योंकि उसको पता है यह perishable है परसोख अपने शोल्ड होने वाले नहीं है यह फूल अभी शाम को useless हो जाएंगे एक लिमिट के बाद तो ऐसा सभी चीजों कर रहता है तो मार्केट डिपेंड करता है दिमांड और सप्लाइगा शाम को डिमांड कम हो जाती है तो इसकी प्राइस भी कम हो जाती है सब यह बिल्कुल वो नहादों के सब्लोग मार्केट में खीड करते है तो उसकी प्राइस अकड़के रहती है वो ठाइब बेव कमा लेता है तेकिन शाम को उसकी रिमांड कम हो जाती है तो इसा सब का रहता है तो यह सब को सिचुएशनल है प्रोड़ने वाला है तो यह हो किसी भी वस्तु को तैयर करने के लिए चार चिजे लगती है इकनोमिक्स में, इन माइक्रो एकनोमिक्स लैंड यह जमीन लगती है, दूसरा लेबर लगता है त्सवर अटा है त्सवर लगता है पुझजी एपटल वाल, थ्यान टिक अटे का दिएएव, त्सवर लगता है entrepreneur entrepreneur मतलब क्या जो और्गनाइज करने वाला Captain है तीम का Captain जो जमीन लाएगा लेबर लाएगा Capital लाएगा उनको manage करेगा क्योंकि लेबर लाके खड़े करने मतलब निए उनको उनसे काम करवा लेना पड़ता है न तो वो अबारे पास सब कुछ तैयार है और फिर भी entrepreneur नहीं है और अच्छी जमीन है देखो बहुत अच्छी जमीन है कुछ खायदा नहीं है और अच्छी लेबर है पैसा भी बहुत है जहां वाना टूशन लगा सकते हैं जो चाहिए वो खरीद सकते हैं है न सब कुछ है उमारे भी में महाद करने की इच्छा है पर अच्छा direction नहीं मिल रहा अपको education सब्सक्राइबर नहीं मिल रहा है तो यह यूजले रहता है तो entrepreneur captain है industry का तो इसे चार फेक्टर रहते है land, labor, capital और entrepreneur यह चारो को production के process में contribution देना पता है are the factors that contribute to the production process micro help determining the reward reward मतलब उनको मिलने वाला पैसा land को क्या मिलेगा rent मिलेगा reward for land, labor, capital, entrepreneur यह देखो land को क्या मिलता rent मिलता है देखो land लेबर को क्या मिलेगा venture capital को क्या मिलेगा interest और जो चारोटा hero है captain उस captain को क्या मिलेगा profit तो land, rent, labor, wages, capital, interest, and entrepreneur profit यह decide करना micro का काम है किसको कितना देना, पूरे पैसे land को दे भी भाया करेगा labor को क्या मिलेगा, interest क्या मिलेगा, इसलिए इसका rule, इसका interest, इसका remuneration, उसका मौबदला, मौबदा, कितना हो उनको कितना धन मिले, उसका किसर पैसा मिले, उसारा किसमें decide होता है, M-I-C-R-O में ठीक है, तो देखो A number क्या था, product की price प्रॉडक्ट में क्या आता है, छोटी सी ताचनी पीन से लेके तो motor, car तक सभी आता है, और उसमें pricing में क्या देखा आपने, कि demand और supply दो ठाकत है, वी तो point to point याद रखना, B number में क्या देखा, factor की pricing, factor की pricing में इधर चार hero लिए अपनने, land, labor, capital और entrepreneur, और इंचार heroes को मिलने वाला remuneration, वो बदला, वो आउजा, land को क्या मिलता है, हाँ, सुनाई दे रहा मैं को क्या बोल रहा है, land को क्या मिल रहा है, rate, labor को क्या मिल रहा है, wages, capital को, interest, entrepreneur को profit, ये होता है, factor pricing, वो था product pricing, है ना, अभी C number देखो, last number देखो, है ना, C number देखो, economic welfare, है ना, C number में क्या दिया है, economic welfare, economic welfare में, welfare मतलब progress करना, उननती करना, development करना, मुझे एक प्रकार का, welfare मतलब progress, full word है, वो, बढ़ाना दुझ, तो क्या देखो, theory of welfare basically deals with efficiency, efficiency मतलब कारियक्षमाता, काम करने, एची शक्ती, काम करने की एक टाकत अपने, इतना allocation है, रिसोर्स है, ये लोकेशन मतलब बढ़ारा करना, resources मतलब हमारे पास जो साधन है, मैंने बोला, limited है, कौन से साधन है, time एक resource है, हमारे पास, energy एक resource है, energy भी limited है, artful energy है, तो कुछ सार के बाद कम हो जाएंगे, है ना, अभी 30-40 के पहले अपने पास एक energy रहती है, 40 के बाद और ख़ड़ी कम होती है, 60 के बाद और कम होती है, 70 के बाद और कम होती है, तो energy भी resource है, पुड़ाबे में समझ में आया रहे, मैंने महनती नहीं किया, तो वो resource waste हो जाता, तो और time भी important है, और तीसरा resource मैंने पहले बलाता, पैसा है, money, ये तीन चीजों को जो समझ सकेगा, तो बहुर अच्छे एक ममच समझ सकेगा, तीन वर्ट समझ से time, energy, और money, इससे efficiency थाइवती है, ये न, efficiency in the allocation of resources is attained when it results in maximization of satisfaction of the people, ये उसका परेड़ाम काया होना चाहिए, maximum satisfaction, ये को जादा सी जादा satisfaction, इकनॉमिक्स में तीन efficiencies involved है, फिर से देखो, efficiency मतलब कार्यक्षमता और हमारी कार्यक्षमता से जादा से जादा satisfaction होना चाहिए, ये हमको लगना चाहिए, देखो न, कभी-कभी हम पैसा खर्चे करने करने को इसका हूँ, मुड़ाव को जाता अपना, कि नहीं, आर इसमें मुवी देखने के आप, अभी तुस्याटर वेटर बंदे और आप जवाना याद करो, कि मुवी देखने के, तो बहुत बार ऐसे react करते हैं, क्या भंगजन मुवी, ठीक, बखवास मुवी, पैसे भेसक है, याने क्या हो गया, maximization of satisfaction नहीं हुआ हमारा, हमारा समादान नहीं ह पर एकादी मुवी देखने के बाद, गोती satisfaction होता है, कि आप, बढ़ी बढ़ी मुवी थी, क्या बनाई मुवी, याना पैसे वसूल हो गया है, सब भी वर कभी कभी निकलता है, एकादे बार कुछ खाने भीने के बाद भी ऐसा लगता है, कि आप आया बने होटेल में, रेस satisfaction बहुत अच्छा मिला, हम बुलते न, याना इतना बढ़ी है, सर्विस टीमां पर, रेट भी है से थास ज्यादा लगाए निए, इसमें, इसमें, आप देखो, इकनोमिस मतलम बहुत है, कोई चीज नहीं है, कि आसमान को जाके छुना है, कोई एरोपलेन टेक्नोलोजी है, एरोपलेन को ऐसे बनता है, वो सिखना है, सिंपली मैं कोई से एक्जांपल दे रहा हूँ, सबजी मार्केश, टूर्स मार्केश, होटेल, रेस्टोरेंग, जो हम रोज भी नहीं जाते होंगे, तो भी हम समझ सकते इस चीज़ों, मैं क्या समझा रहा हूँ है, बिल्कुल आ अपने, तो भी हम यह सब इकनाविक समझ लेते हैं, अब तीन एफिजेंसी को उन्से देखो, लास्ट लास्टेज में जब पर अपने बैठे रहा हो भी, पहला है प्रोड़क्शन की एफिशेंसी, और दूसरा है कंजम्शन की एफिशेंसी, देखो, स्क्रिन पर आ रहा है और तीसरा है, ओवराल एफिशेंसी, है ना, यहने फिशेंसी देखो, ओवराल एफिशेंसी, कंजम्शन एफिशेंसी, प्रोड़क्शन एफिशेंसी, एफिशेंसी इन प्रोड़क्शन, एफिशेंसी इन कंजम्शन, ओवराल एकनामिक एफिशेंसी, है ना, तो यह होने क कि बाद अपन फॉप हो जाते हैं अभी सबसे पहला है प्रोड़क्शन एफिशेंश इन प्रोड़क्शन देखो क्या है efficiency in production means producing maximum possible amount of goods and services from the given amount of resources कितना बढ़ी है लेको simple शब्द है और समझने लाग दिये कि जो अपने पास resource है उससे ज़्यादा सी ज़्यादा उप्टूट निकालना ज़्यादा सी ज़्यादा उप्टूट निकालना ये production की efficiency और ये micro का पार्ट है तो क्या करता है एक मशीन मैंने देखी है जो मेरा experience में याद करा हूँ कि उसके बाग मशीन है simply हाद से चलने वाली मशीन है आजकल electric मशीन पे निकली है दूनों का काम से मैं तो जो डूर डूर बेचता है वो बिना अच्छी मशीन ये रेक्रिक करता है और जो अच्छा क्या बूलते है वो दुकान लगाया है रस्वंदी बूलते है पर दोनों क्या करते देखो लास्ट कवर देखो क्या करते दोनों भी maximum possible amount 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 मतलब quantity quantity of goods and services from given resources given resource मतलब उसके बास एक शुगर केन है शुगर केन मतलब गन्ना है तो गन्ने का जूस निकालते है वो एक बार मशीन में नहीं डलता उसको इतनी बार डालता है अब कितनी बार डालता है वो उसको पता है पर इतनी बार जरूर डालता है कि एक दो को से स्थक करता हुआ लुए को फोल्ड करता है फोल्ड करता है तो फिर शे डालता है में में प्र दबल करता है क्या कर रहा हूँ एक शुगर केल केल बनेंगा तो एक इंज से वो ज्यादा से ज्यादा जूस निकालना चाता है दो इसको बोलते हैं Efficiency in production क्युशन ये सिम्म बच्चा बैठाओंगा तुम्हारे आग्जुवजु में तेरा भाई हो गरे आग्जुवजु के पड़ो को ले उसको भी समझ में आता है कि efficiency कैसे होती है आप गन्ने का जूस निकालते हैं वैसे घर में एकादे बार mango का जूस निकालो तो mango के जूस में economics तभी हो जाएगा कि उस mango से जादा से जाजे जूस निकालने को कोशिए से लगए हो कैसे निकालना है सबकी टेक्निक अलग अलग रहेंगी तुमारे गर में अलग रहेंगी तुमारे गर में अलग रहेंगी तुसरे गाव में अलग रहेंगी पर everybody wants to obtain the maximum output from the given unit whether it is unit of mango, whether it is sugar cane whether it is कुछ भी कुछ भी तो क्या करेगा बार बार उसको ऐसे इस्तेमाल करेगा प्रोसेस करेगा कि उससे ज्यादा से ज्यादा juice निकले है ना चाहे वो फिर orange juice हो कुछ भी juice हो एक simple example है तुम इसको बलते production efficiency कि given input से ज्यादा से ज्यादा output obtain दरने को कोशिश करना है अपन जे अब लास्ट बैटन पॉइंट एफिशियंस इन कंजम्शन हो भी समझ लोग कुछ सिंपल है एफिशिंस इन कंजम्शन का मतलब क्या होता है अब पडोस में दिया है distribution of produced goods and services among the people for consumption in such a way to maximize total satisfaction of society ते से देखो फुदी सिंपल है consumption का मतलब होता है distribute करना गुर्जावस इसको जिससे maximum satisfaction of society का है ना society मतलब पूरा जो मार्केट है उसमें इस तरीके से consumption मतलब use करना उपयोग करना ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचे वो चीज़ है ना वो है efficiency in consumption ज्यादा से ज्यादा लोग उसको इस्तिमाल करें ज्यादा से ज्यादा लोग उसको मजा ले उस चीज़ का ज्यादा से ज्यादा लोग उससे satisfy हो यह देखना ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुच गया तो मेरी क्या हो जाएंगी efficiency in consumption हो जाएगा इस लेक्टर को ज्यादा से ज्यादा लोग देख सकेंगे तो उसको बुलते efficiency in consumption classroom में क्या होता है limited batch में जितने आ गए तो जो 50 students आ गए तो 50 students देख पाते हैं और online अगर अपन करेंगे तो बाहर गाओ की भी देख सकते हैं और अपन ने efficiently पढ़ाया तो अच्छे से अपन ने explain किया और चीज़ को या knowledge अपने को है तो हो सकता ही कि consumption की level बहुत बढ़ जाए इसमें गाओ का restriction ने रहेगा इसमें एरिया का restriction ने रहेगा और इसलिए क्या हो जाएगा consumption की efficiency आ जाएगी तो यह क्या हो जाता है maximum total satisfaction to the society okay so पहला क्या था production क्या था consumption अभी लास्ट देखो overall economic efficiency देखो line to line क्या है overall मतलब सब्सक्राइब सब्सक्राइब it means production of these goods which are most desired by the people देखो कौनसी चीज तैयर करता what to produce क्या तैयर करता question arise हो जाएगा what to produce तो वो चीज produce करो जो चीज लोगों को लगती है फिर से देखो बहुत ही simple चब्सक्राइब बड़ी बड़ी कंपनी मैं को खुद को फोना है TCS से टाटा के इंट्रनेट से नंबर निकाला हूंगा अपनके वर्ल्ड पॉपिलर नहीं है तो उनका फोना है और बोले कि हम online lectures कैसे लेता हूं उसकी सर्विस देते हैं उसके बद में जस्डाइल वालों का फोना है मुझे लोगों के लिए लोगों तक पोशने के लिए कि कैसे पूछना उनके पास कुछ होगा टेक्निक कुछ प्लैटफॉर्म होंगा उसके बाद में एक परस्नली यहादमाल का एक रिट्टी भी आया था वह भी बोला में कि वहारे पास सॉप्ट्वियर है रेकॉरिंग कैसे करन अब अब आप देखो ना यह लॉगड़न प्रेड में तीन अच्छे अच्छे औरशन से कॉंटेक्ट होने है हो सकता है कि होट लोग इसमें काम कर रहे हो मेरे जैसे लोगों को तीन लोगों ने कॉंटेक्ट किया मतलब मार्केट में 30 लोग होंगे जो यह सर्वीस प्रोव क्योंकि अभी जो लाइन में ने पड़ाई वो कि वो तैयार करो विचार मोस्ट डिजाइड बाई पीपल लोगों को वो होना है इसको बलते है ओवर ओल एफिशेंसी माइक्रो थेरी शोर अंडर वाट कंडिशन्स तीन इफिशेंसी और अच्छी हो तो माइक्रो वाले यह कि आपके बताते हैं कि किस परिस्टिती में हैं हाँ हसिल कर सकते हैं कूंत्य परिस्टित है अपन प्राप्त करू शकू तो इस तरीके से यह माइक्रो का ओवरराल एप्रोच है फिर से देखो तीन एप्रोच क्या देखे अपनने प्रोडक्शन्स, कंजम्शन, ओवर्ल एफिशन्सी, और ओवर्ल एफिशन्सी में क्या देखना है, वो चीज प्रोडूस करो, जो सोसाइटी को रगता है, आज समाज को मास्क की ज़रूरत है, तुकि गौर्मेंट ने बोल दिया कि बिना मास्क का देखेंगे, तो फ्रेंड लगा देखेंगे, और नहीं भी निकलना चाहिए, गौर्मेंट ने फैंड भी नहीं लगाया तो आज क्या हो गया, ओटोडूर्मेंट ने मास्क की रिमाइंड बढ़ गए, तो कितने मास्क करेंगे, जितने लोग उत्ते मास्क, उससे ज़्यादा, यह दो, तीन, तीन, च इतनी सारी न्यू कंपनी आगी, पता है, मैंने प्रेपर में पड़ा, कि वो एक शुगर फैक्ट्री है, कोई तो भी, उन्होंने भी सैनिटाजर प्रोडिस करना शुरू कर दिया, तो इसको बोलते, ओबराल एकनाओगी, शुगर तो रोजी तैयर करते, चुला, इसको बढ़ाना है, या मैंने ऐसे भी देखे, एक दो हस्पिटल, अपने उस्पिटल में तुने देखे, पर महार जाओ देखे, तो उन्होंने अपना हस्पिटल पूरा का पूरा कोरोना के लिए डोनेट कर दिया, यहां से कोरोना की पेशेंट्स को सर्फ करेंगे, अपने प्रोड़क्शन नहीं हो गया, वो तो देखे, वाए होटेल पच्चे सल पहले गए, बीस सल पहले गए है, पर अभी उन्होंने वो अवेलेबल कर दिया कि ले, वेड़ा होटेल को यूज करो, इस इस दो प्रोड़क्शन आप सर्विसेज, है न, यह लो, हमारा होस रस्ट पोड़ अवी को तो मिक्र हैं लेख में वेड़ा है, यह लो, हाट आप सर्ण नैश contribute क्या नहीं करते हैं इसमें करें हैं मांईकरोल मी करें है इसमें करेंगे मैंकरोरा लोग नेकरील करते हैं पुरे वड़ में है, आरेक में गरीबी ऐसा ने रेता, अमेरिका में भी गरीब है, तो गरीबी के कारण क्या है, वहाँ उसको इरेडिक्ट करने के लिए क्या करता है, इसकी स्टड़ी अब इसमें नहीं करेंगे, नहीं शब्द है, नौट स्टड़ी बोलाएं न, एरेको, न, तो नौट स्टड़ी एगो, नौट स्टड़ी, क्या नौट स्टड़ी, बैरोजगारी, अनेपलाइमें, पावर्टी, गरीबी, इनिक्वैलिटी, और समानता है, इंकम की, किसे के बाग, नौपैसा, इतना पैसा है, बहुत पैसा है, कोई मिडल क्लास है, कोई पूर क् यह हैंने, इंकम में इनिक्वैलिटी है, चोई तीन रुपे, इनकम कमाते, कोई, कोई हजार-Dवजार कमाता है, कोई कितना भी कमाता है, पता में कों क्या कमाता है, पर, इंकम की इनिक्वैलिटी है, और समानता है, वो भी हम स्टड़ी निकरेबीघी, आने, ग्रोथ aggregate approach, प पैसी की पॉलीशी बनाती है पैसा कितना चापना निकालना इसु करना प्रेंट करना उस जिन गौश्ची नोट चापना शुरू कर दिया पिर एक जार की नोट कैंसल दिए पर पास्टों की नोट कैंसल दिए यह सब क्या है को से कॉनसे कॉइं से सहापना कों तल से को न चापना कょ मिंटिंग मोलते हैं को नोट चापने को प्रिंटिंग और कोartet को को प्रिंटिंग अं अध्यक्री वो है monetary policy, और दूसरा है fiscal policy, यह न, fiscal policy मतलब government की income की और expenses की policy, उसे government ने बोल दिया, कि एक साल हम सरकारी नोकरी में भर्ती निकरेंगे, यहने क्या नहीं करेंगे, नए government servants को खर्चा नहीं करेंगे उसको पर, उनकी पजार का खर्चा, उनका training का खर्चा, बच गया government है, यह policy declare करने से, वो कोन सी policy होगे, fiscal policy, फिर government ने डिकलेर कर दिया, यह न करेंगे, यह कोई भी department वाले construction ने करेंगे, यहने जैसे MSV वाले नई building मना रहे, अब उनका पता नहीं को रूपेंगे, अब नहीं building नहीं बनाएंगे, उनकी अभी पुराना सैंक्शन था, दो साल पहरे का तो चलेंगे, और अभी एकादी के मन में आए, पिकट लूड़े, पिकट पर हम नाय बनाते है, यह किसी ग्राम पंजात को लगा, किसी नगर परिशन को लगा, कि हम नहीं building मनाते है, तो शेल्टर है, इन पर खर्चा करेंगे, पर क्या पर खर्चा नहीं करेंगे, नहीं recruitment नहीं करेंगे हम, नया constructions वगरा नहीं करेंगे, गवर्मेंट ओफिस का वगरा, यह नहीं स्कूलों का नहीं करेंगे, यह fiscal policy है, एक्सेटरा, और beyond the limit of micro economics, यह माइक्रो में क्या-क्या, allergic है allergy मतलब नहीं किये जाते, unemployment, बेरोज़कारी, poverty, inequality of income, और समानता, IQ income के, उसके बद में business cycle की टेरी, monetary, policy, fiscal policy, यह सम गवर्मेंट स्टड़ी नहीं करते, माइक्र होगा, यह काईने होती है स्टड़ी, मैक्रो में, ओके, समझ गया, अभी मैं तुमको फिर से एक बर revise करता हूँ, दो मिनिट पर revise करते हो तुना है, पहले से क्या पढ़ा, आप देखो, हम भी आके बन गर के याद करो, सबसे पहले हमने देखा, कि there are two types of economics, micro and macro, both words are derived from Greek words, M-I-K-R-O, and M-I-K-R-O, Norvian economics technology has coined this in 1933, okay, there are two branches of economics, in the debit side, micro, M-I-K-R-O, means smallest aspect, and macro, means largest branch, what is mean by micro, in a simple words, microeconomics means study of smallest part, billion part, it is a slicing matter, when we make a slice of potato, tomato, onion, etc., the smallest slice is called as the micro, and the study of that slice is called as the micro, when we divide the large economics in a several parts, the study of smallest part is called as the microeconomics, then we have studied the definitions of two brilliant economists, so Maurice Job and Lerner, both are expressed the views about the microeconomics, and what is microeconomics according to them, it is the microscopic study, what is mean by microscopic study, microscopic study means looking into the billions of cells, in the body of economics, the things, which is very very large, smallest, become the large in microscope, so it is the microscopic study, according to Dob and Lerner, definition must be written as it is, don't change the definition, then the last important part, we have studied the scope, what is mean by scope, scope means area of microeconomics, in which area the microeconomics is operated, we are compatible, microeconomics is operated in the three areas, and one is the theory of pricing, that is called A, product pricing, means deciding the price of the product, second is deciding the price of factor, factor means factor of production, and product means ping to piano, any product, factor means land, labor, capital, and economic welfare means, do that things, to reach with maximum customer, which is called as the production, then consumption, then overall efficiency, see once more, product pricing is deciding the price of the product, and there are only two forces of economics, which two forces, demand force, and supply force, which decide the price, in a simple words, if the demands are increasing, price may also increase, if the demand is decreasing, the price may be decreasing, which is called as the product pricing, now second is the factor pricing, there are four factors of production, land is one of the factors, labor is second factor, capital is the third factor, and entrepreneur is the fourth factor, land is getting the rent, labor is getting the wages, capital is commanding on the interest, and remaining properties, belonging to the entrepreneur, four factors, that is the capital of industry, capital of the production activity, how to decide the price, how to decide the price of product, price of factors, both are the scope of microeconomics, and both are the part-parcel of the microeconomics, is the scope of microeconomics, large scope, is the economic welfare, what is mean by economic welfare, economic welfare means maximizing the satisfaction of the people, maximizing the satisfaction of the people, so every person, every factor in the economics must feel that, I am very very satisfied, there is no chance to increase the satisfaction, when our satisfaction becomes an optimum level, optimum level, it becomes the welfare, in the welfare theory, production efficiency, efficiency in production, what is mean by efficiency in production, from the given amount of input, achieving the maximum output, in particular input, we are getting the maximum output, maximum output, it is called as the production efficiency, consumption efficiency means, maximizing the satisfaction, by reaching maximum people, maximum people, so increasing the base of the customer, is called as the efficiency in consumption, and overall efficiency means, make the production of only those things, which are needed by the society, if the society is requiring certain things, only produce that thing, so produce those things, according to the need or demand of the society, is called as the overall efficiency, of the economy, intuition, soAf rights of the・・・? You could not focus here on economics economics, AI, economics and contracts are not done, when the abovetakes are made and covers, when you want to watch the title song, जितना आगे जाएंगे उतना बहुत मज़ा आगा क्योंकि आगे फिर अपने को बैंकिंग है इंजुनस के बारे में थोड़ा फार इंफमेशन है डिमांड एक्जैटली क्या है लॉप डिमांड लॉप सप्ला है डिमिनेशिंग यूटिलीटी है यह बहुत अच्छे टॉप कोस्त है तो रिस्ट्रिक्शन नहीं के अपने टुशन का है नहीं है अपने गोस्तों को भी शेयर करो और तुमारे कुछ व्यूज होंगे और किस प्रकार से होना तुमको तो भी मुझे बिंदा पून करके बताओ कि मेरे वर्सेप नमबर ते मैसेज डाल दोगा ओके और इ झाल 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 झाल